सीखेंगे जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना फाइब नंबर की हल्प से बस आप वीडियो को सुरू से लाश तक देखते रहेगा और अगर आपने भी तक मारकर पेपर पेंसल नहीं उठाया है तो जल्दी से उठा लीजिए और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दी इसको ऐसे हलका सा अंदर के साइड में करते हुए उपर की तरफ आप उठा दीजिएगा उठाने के बाद दोस्तों एक छोटा साइक आप यहां पर ऐसे पॉइंट लगाएंगे यहां से ले जाईएगा नीचे के तरफ भी हम ऐसे यहां पर बढ़ा देंगे अब दोस्तों बढ़ाने के बाद जश्ट इस फाइफ के अंदर ही हमें लाइन का तीत बना देना है एक यहां पर ऐसे बनाएंगे तीत बनाने के बाद आपको उपर के साइड से यह वाला पोर्शन दिखिएगा इसको ऐसे नीचे के तरफ ले जाना है फिर अंदर बाहर करते हुए यहां पर भी आप ऐसे अंदर बाहर करते हुए उठा दीजिएगा और इधर एक उल्टा सी लेटर लिख देंगे इसकी हल्ब से लाइन का यह बन जाएगा अब दोस्तों इसको हम यहां से अंदर बाहर के तरफ करते हुए बढ़ाते जाएंगे इधर बढ़ाएंगे यहां से भी इससे रिपीट करके देख लिजिएगा वैसे हम कोशिस करते रहते हैं आपको एक बार में ही समझ में आ जाए अब हमें बनाना है इसका बैक पॉर्शन इधर से करिएगा यह वाला आप इधर से बढ़ा देंगे अब दोस्तों यहां से हमें इस लाइन का लेक बना देना है इधर बढ़ाईएगा यहां से दोस्तों आपको इस लाइन को डबल करना होगा फिर इधर से आगे की तरफ बढ़ाईएगा इसको ऐसे गुमा दीजिएगा छोटी सी लाइन इधर ड्रो कर देंगे एक लाइन और ड्रो करते हुए इसको ऐसे मिला दीजिएगा देखिए कि मिल्दाइएगा इस तरह आप आसाने से मिलाएंगे अब हमें जस्ट इधर से इधर ऑपर के शाइड में इधर ऐसे बढ़ाएंगे इसको नीची की तरफ इहां पर कर देमें रहलक जैसे आपने यहां पर किया इसी तरह सेम हम इधर भी ऐसे रिपीट कर देंगे इधर देखिएगा यहां से हलका सा अंदर के साइड में करते हुए एक लाइन आप इधर बढ़ाएंगे इसको ऐसे डबल कर दीजिए देखिए कितना आसान है इससे आसान आपने अभी तक यू इसको थोड़ा सा और ऊपर आपको बढ़ाना होगा यहां से ऐसे बढ़ाती हुए इधर ले जाएंगे और आपको इतर ऐसे कर देना है यह वाला सिरा हमें ऐसे डबल कर देना होगा तो इस लाइन का यहां पर आप ऐसे टेल बना दीजिए देखिए कितनी आसानी से हमारा का चेत्र बनके तयार हो गया है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो आप लाइक शेयर जरूर करिएगा